अंग्रेजी पढ़ना, बोलना और लिखना सीखने के लिए एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, वो है वॉवल साउंड। तो ये क्लास वॉवल साउंड की ही क्लासेस की आगे की पार्ट है। इसके पहले ऑलरेडी वॉवल साउंड के ऊपर क्लासेस आ चुकी हैं, तो आपने अगर अभी तक नहीं देखी हैं तो ज़रूर देख ले वो क्लासेस। और इस क्लास में वॉवल साउंड जो कि हमारे पास कुल पाँच है, ए ई आई ओ यू, जिनमें से हमने ए, ई और आई को कवर कर लिया है। मैंने इसकी क्लासेस ऑलरेडी करा रखी हैं। वॉवल साउंड क्यों ज़रूरी है ये समझ लीजिए, बस छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। वॉवल साउंड आपको हर शब्द बनाने में काम आएंगे। आप दुनिया का कोई भी शब्द उठा लें, उसमें वॉवल आपको ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। लगभग हर शब्द में आपको वॉवल का प्रेजेंस मिलेगा। तो जब ये इतना ज़रूरी है तो अंग्रेजी बोलने के लिए भी ये इक्वली इम्पॉर्टेंट है। तो आपको वॉवल सीखना बहुत ज़रूरी है। तो वॉवल की क्लासेस इसके पहले भी मैं करा चुकी हूँ और, और ये उसकी कंटिन्यूएशन की क्लासेस हैं जिसमें हम लोग कवर करेंगे ओ और यू को। तो ज़रूर से पहले की क्लासेस देख लें इस क्लास को करने के बाद। हे एवरीवन, welcome to mera English teacher. मैं हूं प्रीति मैम और स्वागत है आपका आज की क्लास में। इस क्लास में हम लोग वॉवल साउंड को कंप्लीट करने वाले हैं और आपको इसके पहले की क्लासेस देखनी ही पड़ेंगी अगर आपको कंप्लीटली समझना है तो। तो चलिए क्लास को आज की शुरू करते हैं और ज़रा रुक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिएगा। बढ़ते हैं आगे और अभी हम लोग करेंगे सबसे पहले कवर ओ के साउंड को, जिसका उच्चारण भी होता है ओ। अब कैसे ये जो ओ वॉवल है वो अलग-अलग अल्फाबेट्स के साथ मिलकर के काम करता है और उच्चारण क्या नया तैयार होता है और कैसे इन उच्चारण से आप शब्द बना सकते हैं, इसको हम लोग देखेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि ओ वॉवल के साथ जब जी अल्फाबेट आता है तो कैसे काम होता है। इसका उच्चारण हो जाता है ऑग। क्या उच्चारण होता है? ऑग या ओग। ये दोनों तरीके से उच्चारण हो जाता है, ऑग या ओग, ये दोनों तरीके से उच्चारण होता है और उसका उच्चारण इससे जो मिलकर के शब्द बनते हैं वो कुछ ऐसे हैं। एफ ओ जी, एफ के लिए हमारे पास है फ और ओ जी के लिए हमारे पास है ऑग, तो ये बन गया फॉग, जिसका अर्थ होता है कोहरा। सुबह सुबह उठते हैं ठंड के दिनों में, बिल्कुल धुएं धुएं सा आसमान नजर आता है, सामने की चीज नजर नहीं आती है, उसको कहते हैं कोहरा।
जिसको अंग्रेजी में कहते हैं फॉग। और अगर आपको यहाँ पर कंफ्यूजन हो रही है कि फॉग में एफ के लिए फ कहाँ से आया, तो इसका मतलब है कि आपने जो मैंने पहले वाली क्लास कराई थी वो आपने नहीं देखी है। याद रखें, अगर आप अंग्रेजी पढ़ना वाकई सीखना चाहते हैं तो जो भी क्लासेस मैं क्रम संख्या में कराती जा रही हूँ, यानी कि सीरियल वाइज कराती जा रही हूँ, आपको उन क्लासेस को करना ही पड़ेगा। ये सारी क्लासेस एक दूसरे से रिलेटेड है, एक दूसरे की पूरक है, संबंधित है एक दूसरे से, तो आपको आप एक भी क्लास छोड़ेंगे तो अगली क्लास आपको नहीं समझ आएगी अच्छी तरीके से। तो ज़रूर से पहले वाली क्लासेस को देख लें। बढ़ते हैं आगे, वापस आते हैं क्लास में। जे ओ जी, अगला शब्द हमारे पास जे ओ जी। जे के लिए हमारे पास है ज और ओ जी का उच्चारण हमने सीखा ऑग, जो कि बन गया जॉग। क्या बन गया? जॉग, जिसका अर्थ होता है दौड़ना। हल्के धीमे ताल से, धीमी गति से दौड़ने को कहते हैं जॉग करना। डी ओ जी, डी के लिए हमारे पास है ड, ओ जी के लिए हमारे पास है ऑग, ये बन गया डॉग, जिसका अर्थ होता है कुत्ता, जो कि एक जानवर होता है। डी ओ जी डॉग यानी कि कुत्ता। F R O G, F R का हमारे पास है फ्र और साथ में है ओ जी, जिस जो इसको बनाता है ऑग, ये बन गया फ्रॉग। क्या बन गया? फ्रॉग, यानी कि मेंढक। मेंढक देखा है? मेंढक, फ्रॉग कहते हैं उसको अंग्रेजी में। बढ़ते हैं आगे, ओ अल्फाबेट के, ओ वॉवेल के साथ जब बी अल्फाबेट मिलता है तो इसका उच्चारण हो जाता है ऑब या ओब। ठीक है, दोनों ही तरीकों से इस्तेमाल होता है ऑब, राइट। सबसे पहला है जे ओ बी, जे के लिए ज, ओ बी के लिए ऑब, ये बन गया जॉब। क्या बन गया? जॉब, यानी कि नौकरी, काम जो हम लोग करते हैं। एम ओ बी, मॉब, यानी कि भीड़। भीड़ जब इकट्ठा होती है ना, कहते हैं मॉब इकट्ठा हुई है, तो लोगों की भीड़ को कहते हैं mob. R O B, R O B यानी कि रॉब। ठीक है, रॉब का मतलब होता है लूटना। क्या मतलब होता है? लूटना, रॉबरी, इसी शब्द से बना हुआ है रॉबरी। रॉब का अर्थ होता है लूटना। अगला है एस ओ बी यानी कि सॉब। एस के लिए हमारे पास स है, ओ बी के लिए हमारे पास ऑब है, ये बन गया सॉब, जिसका मतलब है सुबकना। वो जो बिल्कुल आ, बिल्कुल धीरे धीरे से सिसक सिसक के रोते हैं ना, बिल्कुल ज़्यादा, देखिए अब रोते हैं कुछ लोग दहाड़ मार के रोते हैं, कुछ लोग सिसक सिसक के धीमे धीमे रोते हैं, बिल्कुल रज़ाई में तकिए में मुंह छुपा के, उसको कहते हैं सुबकना, है ना, धीमे धीमे रोते हैं, उसको कहते हैं सॉब, एस ओ बी सॉब।
बढ़ते हैं आगे, अगला हमारे पास है वॉवेल ओ के साथ पी, जिसके साथ ये बनता है ऑप या ओप। ऑप या ओप, जैसे S H O P. S H के लिए हमारे पास है श और ओ पी के लिए ऑप, ये हो गया शॉप। क्या हो गया? ये हो गया शॉप यानी कि दुकान। शॉप का मतलब दुकान। टी ओ पी, टी के लिए हमारे पास है ट, ओ पी का ऑप यानी कि टॉप। क्या हो गया? टॉप यानी कि ऊपर। सी ओ पी, सी के लिए हमारे पास है क और ओ पी के लिए ऑप, तो ये हो गया कॉप। अब अगर आपको ये नहीं पता कि सी का उच्चारण चार तरीके से होता है, इसका मतलब आपने सी पर बेस्ड क्लास नहीं देखी है। जल्दी से जाइएगा, क्लास देख लीजिएगा, क्योंकि सी का उच्चारण चार तरीके से होता है। जी हाँ, तो यहाँ पर है सी ओ पी, ये बन गया कॉप, इसका मतलब होता है police. D R O P, drop यानी कि बूंद। ड्रॉप का मतलब बूंद। अब वॉवेल ओ के साथ इस्तेमाल करेंगे टी को, जिसके साथ इसका उच्चारण हो जाएगा ऑट या ओट, जैसे एन ओ टी बन गया नॉट यानी कि नहीं, नॉट यानी कि नहीं। जी ओ टी, जी के लिए हमारे पास है ग और साथ में ओ टी, बन गया गॉट यानी कि प्राप्त, गॉट यानी कि प्राप्त। एच ओ टी, एच के लिए हमारे पास है ह, ओ टी बन गया ऑट, बन गया हॉट। क्या बन गया? बन गया हॉट, ये हो गया गरम। पी एल ओ टी, जिसके लिए हमारे पास है पी एल, जिसमें आधा प और ल का उच्चारण हो रहा है, ओ टी के लिए ऑट, बन गया प्लॉट। क्या बन गया? प्लॉट, जिसका अर्थ होता है भूखंड, जमीन का कोई टुकड़ा, कहते हैं ना प्लॉट है ये, तो भूमि का एक टुकड़ा प्लॉट कहलाता है, राइट। अब बढ़ते हैं आगे। अब ओ की कहानी तो हमने समझ ली, अब बचा हमारे पास वॉवेल साउंड यू. क्या बचा? यू, जिसका उच्चारण होता है ऊ। क्या उच्चारण होता है? ऊ।
अब हमारे पास है यू और साथ में है जी, मतलब यू वॉवेल साउंड साथ में अल्फाबेट है जी, जिसका उच्चारण होता है अग। क्या उच्चारण होता है? अग। जी हाँ, ये इस तरीके से ही उच्चारण होगा। ये हो गया एम यू जी। एम के लिए हमारे पास है म और यू जी के लिए क्या बताया? अग। तो ये क्या हो गया? मग। क्या हो गया? मग। चाय पीते हैं ना, चाय, चाय वाला मग कह लीजिए, या आप कह लीजिए नहाने वाला जो मग होता है प्लास्टिक वाली हमारे किचन में, है ना, M U G mug. J U G, J यानी कि ज, यू जी यानी कि अग, यानी कि जग। क्या हो गया? जग, जिसका अर्थ होता है सुराही। क्या अर्थ होता है? सुराही, या पानी भरने के लिए जो केटल जैसी आती है मग, कई बार जो है जग उसको भी कहते हैं, ठीक है। सुराही को भी सुराही नुमा स्ट्रक्चर होता है तो वो जग भी कहलाता है। एच यू जी, एच के लिए हमारे पास है ह और यू जी के लिए अग, ये बन गया हग। क्या बन गया? हग। ऐसे गले मिलने को कहते हैं हग, झप्पी जिसको आप कहते हैं, है ना, एक दूसरे से गले मिलना, झप्पी डालना, यानी कि hug. P L U G, हमारे पास पी एल के लिए है आधा प और ल, साथ में है यू जी यानी कि अग, बन गया प्लग यानी कि ठेपी। प्लग यानी कि ठेपी। बढ़ते हैं आगे, यू और बी की बात करते हैं। वॉवेल साउंड यू साथ में बी, जिससे ये बन जाता है अब। क्या बन जाता है? अब। ये उच्चारण के लिए अब है, ये शब्द अब नहीं है, ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है। जैसे आर यू बी, आर के लिए हमारे पास है र और यू बी के लिए अब। अब देखिए, जब र हम लोग कहते हैं ना, तो र के साथ लास्ट में अ का उच्चारण भी आता है, ध्यान से सुनिएगा, र लास्ट में अ का उच्चारण, तो अ जो है यहाँ पर छुपा हुआ है और ब यहाँ पर उच्चारण के तौर पर काम हो रहा है, क्योंकि र के साथ अ तो है ही और ब यहाँ पर अलग से है, तो ये हो गया रब। क्या हो गया? रब, जिसका अर्थ होता है रगड़ना। किसी चीज को रगड़ते हैं उसको कहते हैं रब कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? रब कर रहे हैं। अगला है टब, टी यू बी, ट के साथ अ साथ में फ्री में है, है ना, ट लास्ट में सुनाई दे रहा है अ, ट सुनाई दे रहा है, उसके साथ लगेगा ब, हो गया टब। क्या हो गया? टब, जिसका अर्थ होता है नांद। क्या अर्थ होता है? नांद। एक बड़ी सी जगह जहां पर आप पानी रख सकते हैं, कई बार जानवरों को भोजन कराते हैं, वैसी जगह को कहते हैं टब।
एच यू बी, ह के साथ भी अ जो है वो फ्री में आ रहा है, ह आ रहा है, साथ में ब हो गया हब। एच यू बी हो गया हब, जिसका अर्थ होता है केंद्र। कोई चीज जहां पर ढेर सारी, एक ही तरह की ढेर सारी चीज एक जगह पर हो रही हो ना, उसको कहते हैं हब। जैसे मान लीजिए कहीं पर कपड़ा बहुत सारे, एक जगह बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ी फैक्ट्री है जहां पर ढेर सारा कपड़ा बनाया जाता है, उसको कहेंगे क्लोथ हब। ठीक है, समझ में आ रही है बात? उसको कहते हैं हब। फिर है S C R U B. S C R के लिए हमारे पास है स्क्र, साथ में अ आ गया, हमने ले लिया ब, ये हो गया स्क्रब। क्या हो गया? स्क्रब, जिसका अर्थ होता है मलना। क्या अर्थ होता है? मलना, कोई चीज को मतलब दूसरे के ऊपर मलना, ये हो गया स्क्रब। आ गई बात समझ में? अब अल्फाबेट यू के साथ हमारे पास है, हमारे पास वॉवेल साउंड यू के पास है, साथ है अल्फाबेट एन, जिसका उच्चारण होता है अन। क्या उच्चारण होता है? अन। अच्छा, उदाहरण देखते हैं। B U N, B U N, B के लिए हमारे पास है ब, साथ में आ रहा है अ, और यू एन है तो न है, अन हो गया। अ तो अ की कमी तो पूरी हो जा रही है ना, क्योंकि बी जो है वो अपने साथ अ को लेके आ रहा है, तो अ की कमी पूरी हो गई, ये हो गया बन, जिसका मतलब होता है पाव। क्या मतलब है? ब्रेड खाते हैं ना, बन, बन जो गोल गोल वाले होते हैं, बन यानी कि पाव। एफ यू एन, एफ के लिए हमारे पास है फ, साथ में आया अन, बन गया फन यानी कि मजा, फन यानी कि मजा। आर यू एन, र और न बन गया रन, जिसका अर्थ होता है दौड़ना। क्या अर्थ होता है? दौड़ना। एस यू एन यानी कि स और न बन गया सन, जिसका अर्थ होता है सूरज। क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है सूरज। राइट, आ गई बात समझ में? अब देखते हैं वॉवेल साउंड यू के साथ टी का प्रयोग, अल्फाबेट, अल्फाबेट टी का प्रयोग, जिसके लिए उच्चारण होता है अट, यू टी उच्चारण होता है अट। जैसे बी यू टी, बी के लिए ब और अ हमारे पास है, हमने लिया ट, बन गया बट, जिसका अर्थ होता है लेकिन। क्या अर्थ होता है? लेकिन। सी यू टी, क और अ हमारे पास है, क्योंकि हमारे पास है सी, साथ में हमने ले लिया टी, यानी कि हो गया कट। ट ले लिया हमने, हो गया कट यानी कि काटना, कट यानी कि काटना। एच यू टी हट यानी कि झोपड़ी, हट यानी कि झोपड़ी। Shut, S H U T, S H के लिए हमारे पास है श और यहाँ पर यू टी के लिए है अट, तो श ट, शट यानी कि बंद, शट यानी कि बंद। आ गई बात समझ में? तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास और इसी क्लास के साथ वॉवल साउंड्स जो हमने कवर करने थे, बहुत बहुत ज़रूरी, जितना ज़रूरी मैं इसको बोलूँ उतना कम है, ये इतना ज़रूरी है। वॉवल साउंड्स आज हो गए कंप्लीट। मैं आपको बोलूँगी कि जितने भी वॉवल्स के क्लास मैंने कराए हैं, कुल तीन, ये सारे के सारे आप रिवाइज करिए और उसके पहले की क्लासेस को तो करना ही है क्योंकि वो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है, है ना। उसके पहले की क्लासेस आपको करनी ही पड़ेंगी, तभी जाकर के आप वॉवल्स वाली क्लास समझ पाएंगे। वॉवल्स वाली क्लास को दो बार से तीन बार ज़रूर रिवाइज करिए क्योंकि इसके आगे जो मैं क्लासेस लेकर के आ रही हूँ वो उसमें आपको वॉवल्स की बहुत दरकार पड़ने वाली है। तो जाइए इस क्लास को, इसके पहले की क्लास को और उसके पहले की क्लास को ज़रूर रिवाइज करिए। आपको कैसी लगी क्लास ये ज़रा बताते चलिए, कमेंट करके मुझे बताइए क्लास कैसी लगी। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्लास को लाइक करिए और हाँ, आप लोग शेयर नहीं करते हैं, जल्दी से क्लास को शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अंग्रेज़ी पढ़ना और लिखना और बोलना सीख पाएँ। तो जल्दी से शेयर करिए और हाँ, क्लास को रिवाइज भी कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ आपकी अगली क्लास में कुछ और नए इंटरेस्टिंग पढ़ने में मददगार टॉपिक को लेकर के, जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है पढ़ने के लिए। टिल then आप रिवाइज करिए और हाँ, बने रहिएगा mera English teacher के साथ। Thank you so much.